हे एवरीवन, कैसे हो बच्चों आप लोग? I hope कि आप लोग अच्छे से होंगे। और भाई इस वीडियो के अंदर में पर्टिकुलरली मैं भी आपको बहुत बड़ा गुड न्यूज़ देने वाला हूं रिगार्डिंग board exam 2023। Exam delay होंगे या नहीं होंगे, ये सवाल बहुत सारे बच्चे डायरेक्ट सवाल करते हैं भाई आजकल, मेल्स मैसेजेस डीएम्स बहुत भर जाता है, ठीक है। और मैंने कल भी आपको अपडेट दिया था regarding exam delay, exam date sheet भी, बोथ, ठीक है। लेकिन अभी जो मैं आपको दूंगा ना उसको सुनकर के आप बहुत ज़्यादा खुश हो जाओगे, लेकिन प्रॉमिस करना होगा आप लोगों को कि भाई आप केयरलेस नहीं हो जाओगे। देखो भाई एग्जाम्स तो होंगे ही होंगे, ये हम सभी जानते हैं, सिर्फ थोड़ा सा अगर और आगे बढ़ जाता है तो टाइम आपको मिल जाएगा फॉर द प्रिपरेशन. तो भाई एग्जाम्स आप नहीं छोड़ोगे, इस वादे के साथ में मैं आगे बढ़ रहा हूं। यहां देखो अभी भाई क्या है सिनेरियो। कल भी मैंने आपको अपडेट दिया था कि एग्जाम जो है वो कुछ डिले हो सकता है, ठीक है। 20-25 फरवरी की भी बात हो गई है, ऐसा अपडेट्स आ रहा है, वो भी ऑफिशियल्स की तरफ से निकल करके आ रहा है। ये कोई यूट्यूबर या कोई एजुकेटर नहीं कह रहा है, ये खुद उनके ऑफिशियल्स का कहना है। अब यहाँ पे एक बात का ध्यान रखना होगा, देखो जब CBSE board exam लेती है ना तो वो सिर्फ एक चीज़ को कंपैरिजन में नहीं रखती है, बहुत सारी चीज़ों को उनको ध्यान में रखना होता है, जैसे कि अदर बोर्ड्स क्या कर रहे हैं और उनके पैरेलल में जो बोर्ड, दो बड़े बोर्ड्स में एक सीबीएसई बोर्ड है, दूसरा माना जाता है आईसीएसई बोर्ड को, ठीक है। तो आईसीएसई बोर्ड ने भी अपने एग्जाम datesheet को अभी तक रिलीज नहीं किया है और अभी मैं आपको दिखाने वाला हूं कि भाई दूसरे बोर्ड्स का क्या हाल है और सीबीएसई उनको अनदेखा नहीं करती है, ये मैं आपको पहले बता दूं। सीबीएसई उनको भी देखती है कि वो लोग क्या कुछ करने वाले हैं या कर रहे हैं। तो यहां पे आप देख सकते हो इस वक्त आपके स्क्रीन पर है कि तमिलनाडु जो बोर्ड है ना, इनके एग्जाम जो हो रहे हैं कंडक्ट, ये इनके एग्जाम datesheet जो निकला है इन्होंने रिलीज कर दिया है मार्च 13 से। ये देख रहे हो, मार्च 13 से ये अपने एग्जाम को कंडक्ट करने जा रहे हैं, ठीक है। मैं एक लमसम बता रहा हूं, टेंथ और ट्वेल्थ का मैं अलग अलग करके नहीं बता रहा हूं। हालांकि अगर टेंथ का देखेंगे तो टेंथ का जो इनका एग्जाम्स है, ठीक है, वो अप्रैल सिक्स से हो रहा है। ये देखो मैं आपको अभी दिखाता हूं, ठीक है, ये देखो अप्रैल सिक्स से, ठीक है, अप्रैल सिक्स से इन लोगों का एग्जाम जो है वो कंडक्ट होगा, ठीक है। अच्छा, अब हम आगे चलते हैं थोड़ा सा और मैं आपको दिखाता हूं अभी यूपी बोर्ड का, ठीक है। यूपी बोर्ड का जो एग्जाम कंडक्शन जो एक्सपेक्टेड है अभी तक वहां रिलीज नहीं हुआ है, लेकिन यूपी बोर्ड का जो निकल के आ रहा है वो निकल करके क्या आ रहा है आपका कि आ, मार्च में ही उनका होगा एग्जाम, उससे पहले उनका कोई चांसेस यहां पे नहीं है, ठीक है। एमपी पर अब आप, आप आ जाओ, देखो एमपी का क्या इफेक्ट है, जरा सा आप इसे भी देख लो। यहां पे एमपी का कहना है कि भाई उनका जो प्रैक्टिकल एग्जाम ही है वो कंडक्ट होगा, कब कब होगा प्रैक्टिकल उनका एग्जाम से कंडक्ट हो रहे हैं, ये देखो फिफ्टींथ मार्च से पच्चीस मार्च के बीच में। तो मतलब उनका जो है प्रैक्टिकल एग्जाम जब इतना डिले हो रहा है तो एग्जाम्स और डिले होगा, मतलब स्टूडेंट्स को टाइम यहां मिलने के चांसेस जो हैं वो काफी ज्यादा बढ़ते हुए दिख रहे हैं। अब तेलंगाना में आप आ जाओ, ठीक है, तेलंगाना का जो रिपोर्ट है यहाँ पे देखो, इन लोगों ने अपना बताया है कि भाई इनका भी जो एग्जाम्स है वो भी थोड़ा आगे पीछे करके निकलेगा, हालांकि इन्होंने अभी तक प्रॉपर अपडेट नहीं दिया है, ठीक है। और झारखंड बोर्ड ने भी ऑफिशियली अपना अभी तक कोई डेट रिलीज नहीं किया है, लेकिन मार्च में ही वो एक्सपेक्टेड है। ये आप देख सकते हो यहाँ पे मार्च में ही यहाँ पे इनके जो हैं वो बातें निकल करके आ रही हैं कि मार्च में इनके चांसेस ज़्यादा हैं, विच मीन्स कि इसका इंपैक्ट पड़ेगा, ठीक है। और सीबीएसई को इन सारी चीज़ों का ध्यान रखना पड़ता है क्योंकि भाई सीबीएसई इन चीज़ों को इग्नोर नहीं कर सकता। सो जैसा मैंने शुरू में ही कहा वीडियो का कि भाई एग्जाम तो हमें देना ही देना है, तो आप लोग उसके लिए निश्चिंत रहो, लेकिन प्रिपरेशन जो है, ठीक है, इसको आप लोग टॉप मोस्ट प्रायोरिटी पे डालोगे तभी ज़्यादा बेनिफिटेड होगे, ठीक है। तो अभी के लिए बस इतना। आई होप कि आपको थोड़ा सा क्लैरिटी मिला होगा और जैसे वैसे कुछ अपडेट आएगा तो मैं आपके साथ में शेयर करूंगा। आईसीएसई वाले बच्चे भी बहुत ज़्यादा पूछ रहे हैं, उनको भी मैं बताऊंगा, लेकिन अभी के लिए आप लोग जम के पढ़ो। And I am very much sorry कि हमने दो दिन पहले लाइव क्लासेस लिया था आप लोगों का और उसके बाद से मेरा तबीयत बैठा हुआ है, वो आपको दिख रहा होगा। मैं अभी बैठ के ही ये वीडियो बना पा रहा हूँ, खड़े होकर भी मैं ये वीडियो बना नहीं पा रहा हूँ, सो सॉरी फॉर दैट। लेकिन लाइव क्लासेस हम ऑन करेंगे और जब ऑन करेंगे ना कल से तो फिर पूरे जोर शोर के साथ में करेंगे, ठीक है। तब तक के लिए भाई थोड़ा सा मुझे माफ़ कर देना, अपने विशाल सर को थोड़ा सा माफ़ कर दो, ठीक है। लेकिन उसके बाद में आप चिंता नहीं करना, मैं आपको करवा दूंगा यार, अच्छे से तैयारी करवा दूंगा, आप लोग निश्चिंत रहो। और तब तक के लिए नवंबर स्ट्रैटेजी जो मैंने डाला है उसको एक बार देख लो, बहुत ज़्यादा बेनिफिटेड हो जाओगे आप, ठीक है। अभी के लिए बस इतना, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।